हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी। चलो हम मिलके पढ़ते हैं आपकी second poem the kite. All of us like to fly kites. हम सभी को पतंग उड़ाना पसंद है। Have you ever tried to fly one? क्या आपने कभी पतंग उड़ाई है? Read this poem about a kite as it flies in the sky. इस कविता को पढ़ के और एक पतंग के उड़ने का एहसास लें। वो पतंग है उसके बारे में हमारी poem कि वो कैसे उड़ती है। हम poem पढ़ेंगे तो हमें ऐसा लगेगा कि जैसे हम एक उड़ती हुई पतंग को देख रहे हैं। How bright on the blue is a kite when it's new. कि ब्लू आसमान में कितनी सुंदर लगती है जब यह पतंग नई होती है या कितनी चमकदार होती है। With a dive and a dip it snaps its tail. जब पतंग नीचे की ओर गोता खाती है एवं उसकी पूंछ हवा में लहराती है या इधर उधर जाती है तो एक आवाज़ करती है। स्नैप्स मतलब होता है एकदम से किसी जगह पर जाना। Then soar like a ship with only a sail. फिर जैसे जो जहाज होता है पानी का, वो पानी पर तैरता है, कुछ उसी तरह वह तैरती हुई प्रतीत होती है। As over tides on wind it rides. और वह पानी में कुछ ऐसे आगे बढ़ती है जैसे वह हवा में तैर रही हो, हवा में राइड कर रही हो। Climbs to the crest of a gust and pulls. हवा के झोंके के साथ पतंग एकदम ऊपर या शिखर पर चढ़ती है और अपनी ओर फिर खींच जाती है। Then seems to rest and wind falls. तब ऐसा लगता है कि वह जैसे आराम हवा में आराम कर रही हो और फिर अचानक हवा है वो बंद हो जाती है या हवा रुक जाती है। When string goes slack you wind it back. और फिर जो इसकी डोरी है, जो धागा है, वो ढीली हो जाती है और यह नीचे गिरती है। When you wind it back, और तब आप इसे ऊपर ले जाने की कोशिश करते हो। And run until a new breeze blows. और आप उसे लेकर दौड़ते हो जब तक कि एक हवा का झोंका उसे वापस ऊपर न ले जाए। And its wings fill and up it goes. और ये लगता है फिर इसके विंग्स में हवा भर गई हो या हवा से है ऊपर की ओर वापस चली जाती है। How bright on the blue it is kite when it's new. कि आसमान में, ब्लू आसमान में कितनी सुंदर लगती है, कितनी चमकदार होती है जब यह न्यू होती है।
But a rugged thing you never will see, तो फिर कुछ ऐसा हो जाता है जो आपने सोचा नहीं हो। When it flaps on a string in the top of a tree, तब यह या इसकी जो डोरी है वो ऊपर पेड़ के शिखर पर कहीं अटक जाती है और यह वहीं पर फड़फड़ाती है। मतलब जब पतंग की डोरी है वो किसी पेड़ पर अटक जाती है, आपके हाथ में नहीं होती, तो फिर हवा में ही उड़ती रहती है, आप उस पर कंट्रोल नहीं होता। तो चलिए हम मिलके इसके आगे एक्टिविटी भी करते हैं। List out the action words in the poem, कि आपको कुछ ऐसे शब्द निकालने हैं जिसे कुछ क्रियात्मक कुछ एक्शन होता है वो दिखे। जैसे यहाँ पे दिया हुआ है डाइव, डिप, स्नैप्स, और नीचे लिखा हुआ है find out the meanings of these word, और उन शब्दों के मीनिंग भी लिखने हैं। तो डाइव, डाइव मतलब होता है jump head first into water. Dip, dip मतलब to put into a liquid for a short time, जैसे ना बिस्कुट को चाय में या दूध में डिप करते हो उसको बोलते हैं। Snaps, to break suddenly with a sharp sound. Next आप लिखोगे rides, to travel और to sit on the back. Soars, fly high up in the air. Pulls, to move something strongly in a particular direction. Flaps, move up and down. Climb, ascent, fall, move from a higher to a lower level, typically rapidly and without control. Next दिया हुआ है आपको जो नीचे वाक्य लिखे हुए हैं इनके जैसे बताना है, आपको बताना है। जैसे ही रन्स लाइक, वह दौड़ता है तो कैसे दौड़ता है, जैसे तुलना करने वाले वाक्य होते हैं तो आपको ये कंप्लीट करने हैं। तो जैसे फर्स्ट है ही रन्स लाइक ए, हम लिख देंगे like a deer. He runs like a DEAR, deer है हिरन की तरह दौड़ता है। He eats like a wolf, वह भेड़िए की तरह खाता है। He sings like a nightingale, वह एक कोयल की तरह गाता है। Like a GSTIGSTINGALE। चलो इसको दोबारा लिख देता हूँ, ANIGSTINGALE। Next, he shines like a star, वह तारे की तरह चमकता है।
It flies like a kite, यह पतंग जैसे उड़ता है। नेक्स्ट आपको दिया हुआ है कि आपको एक पतंग बनानी है, तो कुछ ऐसे पतंग बना लेना आप और बाद में उसको उड़ाना, लेकिन थोड़े ध्यान से। तो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।